हेलो नमस्कार मुंगियर उनिवर्सिटी दोरा चार वर से ग्रेज़ेशन पार्ट वन बीए बीसे बीकॉम सतर तैस से सताइस के लिए ओनलाइन आवेदन परिकिरिया सुरू कर दी गई है तो आईए देखते हैं आज की इस बुरो में की मुंगियर उनिवर्सिटी पार्ट वन सतर बीए बेसे बीकॉम तैस से सताइस के लिए मुवाइल से किस प्रकार से ओनलाइन फॉर्म फिलप करेंगे और साथ साथ जानेगे कि इनमें आप से को फॉर्म फिलप करते समय कौन कौन से डोकुमेंट्स की जर्रत होगी और इनका जो भी लाइव इस्टे बाइस्टे फॉर्म फिल करके दिखाऊंगा तो सभी से रुकेस्ट करना चाहूंगा यदि आप लोग पार्ट वन में मुंगेर इनवर्सिटी से एडिमिसन लेना चाहते हैं तो वीडियो को कम्प्लेट वर्स कीजेगा पूरी मैं आप से रुकेस्ट करना चाहूंगा कि चैनल पर नहीं आयो तो चैनल को सब्सकाइब कर लेजेगा और इसी तरह के नएने अपडेट्स पाने के लिए हमारे टेलिकरम और वर्सक गूर्प को जोइन कर लिजेगा मुंग्यर उन्वर्सिटी का फॉम को फिल करने के लिए सबसे पहले तो आप सिबको डिस्टेशन बॉक्स में प्रवाइड किये हुए लिंक के दोरा यहां पर आने के बाद आप सिबको न्यू अपडेट वाले सेक्शन में आना है यहां पर देख सकते हैं एक सेक्शन दिखाई दे रहा होगा न्यू अपडेट में मुंग्यर उन्वर्सिटी यूजी पार्ट वन एड्मिसन तैसे सताथ इस वाले लिंक पर क्लिक करना है इस पर जैसे क्लिक कीजेगा तो जो भी आप सिबका लिंक है यहनी कि पार्ट वन म पर देख सेसन यहां पर दिया गया 23-27 और यहां पर देख सकते हैं यूजी यहां पर है और उसके बाद बीचा है और उसके बाद बीकाम है जिस भी कॉर्स से आप से लोग यहां पे online apply करना चाहते हैं उस यहां पे आप से लोग राइट साइड में आना है और यहां पे आप से लोग लाश्ट डेट भी बताए गया है यहां पे देख सकते हैं 20-2022 से शुरू की गई है इसका last date है 31-2022 तर उसके बाद यहां पे आना है और action बटन पे click करना यहां पे देख सकते हैं B.A.B.C. com जो भी आप लोग ने apply करना चाहते हैं उस वाले line पे click करना इस पर जैसे click कीज़ेगा तो आप से लोग कुछ इस परकार से page खुल करके सामने आ जाएगा यहां पे आप से को agree पर click करके आप से को next कर लेना है उसके बाद आप से को नीचे आना है और नीचे आने के बाद आप से को यहां पे select title यह नहीं कि आप से लोग यहां पे miss है यहां पे miss select करेगा और यह आप लोग mister है तो mister select कीज़ेगा उसके बाद यहाँ पर आपसु को first name डालेंगे जो भी आपसु का first name है वो डालेंगे उसके बाद last name डालेंगे उसके बाद यहाँ पर आएगा नीचे और यहाँ पर आपसु का father's name डालना होगा जो भी आपसु का father's name है वो डालेंगे उसके बाद यहाँ पर आपसु को mother's name डालनी है उसके बाद आपसु को नीचा आना है और यहाँ पर आपसु को gender select कर लेना है उसके बाद आपसु का जो भी date of birth है वो यहाँ पर select करेंगे उसके बाद आपसु को category बतानी है कि आपसु का जो भी category है वो कौन से काटेगरी से आते हैं जर्नल, SC, ST, EBC, BC जो भी आपसु का काटेगरी है वो बताएंगे उसके बाद यहाँ पर रिलिजन में आपसु को हिंदू या मुसलिम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है उसके बाद यहाँ पर सारा नो ही रहने देना है उसके बाद नीचा आना है और यहाँ पर आपसु को इंडिरन सेलेक्ट कर लेना है और बलड गुरूप यहाँ पर जो भी आपसु का बलड गुरूप है वो यहाँ पर आपसु को बताना है उसके बाद एक यहाँ पर आपसु को email ID यहाँ पर डालना होगा जो भी आपसु का email ID है वो यहाँ पर डालेंगे उसके बाद जो भी आपसु का आधार नमर है वो यहाँ पर डालेंगे उसके बाद नीच आएगा और यहाँ पर आपसु को marital status बताना है कि married है या फिर unmarried उसके बाद यहाँ पर आपसो को यहाँ पर select कर लेना है जो भी है उसके बाद यहाँ पर आपसो को previous stream यहनि कि आपसो बोलो previous years में कौन से यहाँ पर course किये हुए हैं वो यहाँ पर आपसो को बताना है तो यही आप लोग 12th science से किये हैं आर्ट से किये हैं, commerce से किये हैं जो भी किये हैं वो यहाँ पर आपसो को select कर लेनी है उसके बाद यहाँ पर आपसो को correspondence address यहाँ पर बताना है कि आपसो का जो भी address है वो क्या है तो यहाँ पर house नमर देना है और जो भी आपसो का city और लेकलेटी area है वो यहाँ पर लिख देनी है उसके बाद यहाँ पर आपसु को state में ब्यार select कर लेना है उसके बाद जो भी आपसु का pin code है वो यहाँ पर डाल देना है यहाँ पर आपस्व का जो भी mobile number है उसके एक OTP send कर दिया जाएगा उसके बाद जो भी आपस्व को OTP डालना है OTP डालने के बाद verify पे click करके आपस्व को verify कर लेनी है उसके बाद यहाँ पर verify करते हैं तो यहाँ पर आपस्व को एक sign up का button देखने को मिलेगा इस sign up button पर click करने के बाद जो भी आपस्व का registration है वो complete हो जाएगा उसके बाद यहाँ पर आपस्व का जो भी M.U. number है वो यहाँ पर मिल जाएगा उसके बाद जो भी password है वो यहाँ पर आपस्व को मिल जाएगा पर आपस्व को अपली के सा नंबर उसके बाद जो भी आपस्व को password मिलेगा वो यहाँ पर डालनी है उसके बाद login बटन पर click करने है जो भी आपस्व का M.U.ID password मिला हागा वही आपस्व को यहाँ पर डालना होगा जैसे ही आपस्व लोग basic detail पर click करेंगे तो जो भी आपस्व लोग ने यहाँ पर अभी अभी जो भी जानकारी फिल किये होंगे वो सारे यहाँ पर आपसु को डीटेल देखने को मिलेगा यहाँ पर आपसु लोग को यहाँ पर जो भी आपसु लोग ने form को फिलप किये हुए हैं वो यहाँ पर सारी जानकारी आपसु को चेक कर लेनी है उसके बाद यहाँ पर आपसु को बताना चाहूंगा यहाँ पे जो भी आप लोग student है वो यहाँ पे जो भी आप लोग इसमें किसी परकार का यहाँ पे follow करते हैं तो वो यहाँ पे आप से लोग update जरूर से जरूर करेंगे उसके बाद नीचे आएंगे उसके बाद यहाँ पे आप से लोग update का एक section दिखाई देगा तो यहाँ पर add करने को देखने को मिलेगा चले मैं आपसु को दिखाता हूँ क्या-क्या add करना है और किस परकार से आपसु को fill up करनी है सबसे पहले तो आपसु को document type में आपसु को जो भी यहाँ पर document है वो यहाँ पर select कर लिए निकी course select कर लिए तो सबसे पहले आपसु को नीचे आना और यहाँ पर आप लोग को 12th art stream select कर लिए उसके बाद जो भी आपसु का बार्मी का जो भी marksit है वो यहाँ पर PDF file में upload करेंगे उसके बाद यहाँ पर university select कर लिए है जो भी आपसु का board है वो यहाँ पर select कर लेंगे उसके बाद नीचे आएगा तो जो भी आपसु का subject है वो यहाँ पर खुलर के आ जाएगा तो यहाँ पर आपसु का subject wise detail भरनी होगी सबसे पहले तो आपसु का जो भी course है याई कि जो भी आप लोग ने subject लिए हुए हैं वो यहाँ पर आपसु को देखने को मिलेगा तो सबसे पहले तो जो भी आपसु का total marks है याई कि आप लोग का paper था वो कितने marks का total था वो यहाँ पर बतानी है उसके बाद जो भी आपसु का marks आया हुआ है वो यहाँ पर आपसु को लिखनी है जैसे यह आपसे भी लोग सेलट कर लेंगे और मार्स आपसे भी लोग डालेंगे तो उसके बाद सब्मीट बटन पर क्लिक करना जैसे यह आप से भी लोग submit बटन पर क्लिक करते हैं, सारे detail को भरने के बाद यहाँ पर आप से भी लोग देख सकते हैं, कि जो भी आप से भी लोग ने intermediate का qualification, detail भरे होंगा, वो सारे यहाँ पर आप से भी आप से भी लोग सारा detail देखने को मिलेगा, जो भी आप से भी लोग यहाँ पर इसमें edit करना चाहते हैं तो edit वाले option पर click करके edit भी कर सकते हैं यदि आप लोग जो भी form को फिलप किये हुए हैं वो लगता है यहाँ पर सही है तो आपसे लोग यहाँ पर रहने दे सकते हैं उसके बाद यहाँ पर आपसे बारा आना है और जो भी आपसे होगा high school ह है वो select कर लेनी है और जो भी आपसे का metric का mark sheet है वो यहाँ पर upload करना होगा उसके बाद जो भी university है ठेक उसी परकार यहाँ पर आपसे को सारी detail है वो भर लेनी है चले मैं आपसे को detail को भर के आगे process दिखाता हूँ आपसे बार जोग जोग नो detail को यहाँ पर भर लेती है तो आपसे को कुछ इस परकार से देखने को मिलेगा उसके बाद यहाँ पर therry lines पर दोबारा क्लिक करनी है उसके बाद यहाँ पर 24 वाले option पर क्लिक करना जैसे आपसे बेलोग 24 वाले option पर क्लिक करेंगे तो जो भी आ पर आपसे आपसे विलोग सेलेट करने का उप्सन देखने को मिलेगा अनुसार करने ही इसके बाद यहां पर ओनर्स फेपर क्या लेना चाहते हैं वो यहां पर डालेइगे जैसे पर यहां पर ना पर घ्लत करने हैं जो भी course है यानि के honors paper वो यहां पे choose करेंगे यदि आप लोगो अधिक सम अधिक यहां पे चुनना चाहते हैं तो यहां पे add more पे click करेंगे उसके बाद यहां पे दुबारा से आ जाएगा चुनने का option यहां पे call and select करेंगे और जो भी आपसे का course है वो यहां पे देखने को मि जाएगी उसके बाद यहां पे आपसे को three lines पे दुबारा क्लिक करनी है और यहां पे आपसे को document में आना है document में आनी के बाद आपसे को यहां पे क्या क्या upload करनी है चली मैं आपसे को दिखाता हूँ सबसे पहले तो आपसे को passport size photograph यहां पे upload करनी होगी उसके बाद आपसे क करके अपना जुबी डोकुमेंट है वो upload करेंगे और उसके बाद अपडेट पे ख्लिक करेंगे इसके बाद जो भी आपस वो ने डाकुमेंट है वो upload करके आपस वको update कर देनी है जैसे हैं आपस वो लोग upload करते हैं तो उसके बाद आपसुगा जो भी payment वाले section है उसमें चले जाना है। wallet, pay letter, जो भी आपसे का माध्यम हो, उस माध्यम से आपसे लोग अपना जो भी payment है, वो यहाँ पे कर सकते हैं, जैसे आपसे लोग payment करेंगे, तो आपसे का जो भी payment है, वो हो जाएगा, और आपसे का जो भी apply है, वो यहाँ पे 100% हो जाएगा, इसके बाद आपसे का merit list के इंति जज जड़ पसंदायों